नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं जो Chardham yatra आज से स्टार्ट हो रही है उसके कुछ जो दिशा निर्देश हैं उनके बारे में आपको जानकारी दूंगा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जो उत्तराखंड सरकार है उसने अपनी वेबसाइट, जो देवस्थानम बोर्ड की जो वेबसाइट है, उसे अपडेट कर दिया है। आप उस पर अब रजिस्टर कर सकते हैं यात्रा के लिए। तो सबसे पहले तो आपको देवस्थानम बोर्ड की जो वेबसाइट है उस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और epass यात्रा के लिए बनवाना पड़ेगा। आज 18 नौ 2021 से यात्रा स्टार्ट हो चुकी है। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा देवस्थानम बोर्ड की वेबसाइट पर, और उसके बाद आपको स्मार्ट सिटी पोर्टल देहरादून का जो है, देहरादून स्मार्ट सिटी पोर्टल, उस पर भी आपको epass बनवाना पड़ेगा उत्तराखंड एंट्री के लिए। और तीसरी बात यह है कि अगर आप Chardham yatra करना चाहते हैं तो आपको कोविड टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट की कॉपी चाहिए। आप R T P C R negative report की कॉपी भी ले जा सकते हैं, या आपके पास रैपिड एंटीजन टेस्ट की कॉपी होनी चाहिए जो बहत्तर घंटे से पुरानी ना हो। और अगर आपने दोनों डोज वैक्सीनेशन के ले लिए हैं तो फिर आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट अपने साथ रखना होगा, फिर आपको किसी भी कोविड नेगेटिव टेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जब आप देहरादून, जब आप साइट पर रजिस्टर करेंगे, उत्तराखंड की जो देवस्थानम बोर्ड की साइट है उस पर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उस पर भी आपको अपनी कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की कॉपी अपलोड करनी पड़ेगी, या फिर अगर अगर आपके पास आप दोनों डोज़ अभी नहीं लगी हैं तो फिर आपको जो नेगेटिव रिपोर्ट है कोविड की उसको अपलोड करना पड़ेगा। तो आप इन सभी चीज़ों के साथ Chardham yatra पर जा सकते हैं। एक बात और, जो अगर आप अपने व्हीकल से जा रहे हैं तो आपको देहरा जो उत्तराखंड का ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है उससे ऑनलाइन भी ये मिल जाएगा green card. एक green card के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, ऑनलाइन भी अप्लाई हो जाएगा। अगर आप वहाँ जाकर लेना चाहते हैं उत्तराखंड में, वहाँ से भी ले सकते हैं। तो आपको ये इन सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। नंबर एक, आपको रजिस्ट्रेशन करना है देवस्थानम बोर्ड की वे, वेबसाइट से। दूसरा नंबर दो, आपको स्मार्ट सिटी पोर्टल देहरादून से भी epass जनरेट करना है। और तीसरी बात, आपको वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट अपने साथ लेकर जाना है डबल डोज का। और अगर आपके पास वो नहीं है तो फिर आपको अपनी rapid antigen test negative report या फिर R T P C R negative report अपने साथ लेकर जानी पड़ेगी। और अगर आप अपने व्हीकल से जा रहे हैं तो आपको green card भी बनवाना पड़ेगा। तो ये थी कुछ गाइडलाइंस जो अभी उत्तराखंड की वेबसाइट पर आ रही हैं। आप इस वेबसाइट को खोल खोल कर इसे चेक भी कर सकते हैं। धन्यवाद।